फुले। महात्मा ज्योतिराव फुले का जन्म ग्यारह अप्रैल अठारह सौ सत्ताईस को वर्तमान महाराष्ट्र में हुआ था। वर्ष अठारह सौ सैंतालीस में फुले का दाखिला Scottish missionary high school Pune में हुआ, जहां उन्होंने शिक्षा पूरी की। उनकी विचारधारा पूर्णतः स्वतंत्रता और समाजवाद पर आधारित थी। प्रमुख रचनाएं गुलामगिरी अठारह सौ तिहत्तर में, तृतीया रत्न अठारह सौ पचपन, पोवाड़ा छत्रपति शिवाजी भोसले यांचा अठारह सौ उनसत्तर, शक्ताराज आसंद्र अठारह सौ इक्यासी आदि। महात्मा ज्योतिराव फुले थॉमस पाइन की पुस्तक द राइट्स ऑफ मैन से प्रभावित थे तथा उनका मानना था कि सामाजिक बुराइयों का मुकाबला करने का एकमात्र जरिया महिलाओं एवं निम्न वर्ग के लोगों को शिक्षा देना है। फुले ने अपने अनुयायियों के साथ मिलकर वर्ष अठारह सौ तिहत्तर में सत्य शोधक समाज का गठन किया, जिसका अर्थ था सत्य के साधक, ताकि महाराष्ट्र में निम्न वर्गों को समान सामाजिक और आर्थिक लाभ प्राप्त हो सके। ग्यारह मई अठारह सौ अट्ठासी को महाराष्ट्र के सामाजिक कार्यकर्ता विट्ठल राव कृष्णाजी वांडेकर द्वारा इन्हें महात्मा की उपाधि से सम्मानित किया गया। वर्ष अठारह सौ अड़तालीस में महात्मा ज्योतिराव फुले ने अपनी पत्नी सावित्रीबाई को पढ़ाना और लिखाना सिखाया, जिसके बाद इस दंपति ने पुणे में लड़कियों के लिए पहला स्वदेशी रूप से संचालित स्कूल खोला, जहां वे दोनों शिक्षण का कार्य करते थे। वह लैंगिक समानता में विश्वास रखते थे और अपनी सभी सामाजिक सुधार गतिविधियों में अपनी पत्नी को शामिल कर उन्होंने अपनी मान्यताओं का अनुसरण किया। महात्मा ज्योतिराव फुले ने वर्ष अठारह सौ बावन तक तीन स्कूलों की स्थापना की थी, लेकिन वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद धन की कमी के कारण अठारह सौ अट्ठावन तक यह स्कूल बंद हो गए। ज्योतिराव ने ब्राह्मणों और उच्च जातियों की रूढ़िवादी मान्यताओं का विरोध किया और उन्हें पाखंडी करार दिया। इन्होंने युवा विधवाओं के लिए एक आश्रम की स्थापना की तथा विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया। वर्ष अठारह सौ अड़सठ में ज्योतिराव ने अपने घर के बाहर एक सामूहिक स्नानागार का निर्माण करने का फैसला किया, जिससे उनकी सभी मनुष्यों के प्रति अपनत्व की भावना प्रदर्शित होती है। इसके साथ ही उन्होंने सभी जातियों के सदस्यों के साथ भोजन करने की शुरुआत की। इन्होंने जन जागरूकता अभियान आंदोलन शुरू किया, जिसने कालांतर में डॉक्टर बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी की विचारधाराओं को प्रभावित किया। इनका देहावसान अट्ठाईस नवंबर अठारह सौ नब्बे को हुआ।